Hello guys, welcome to achieveias. My name is Ayush Mithe. इस वीडियो में हम एपिसोड फोर्थ स्टार्ट कर रहे हैं। हमारा Ancient History of India का क्रैश कोर्स चल रहा है। पहले के तीन एपिसोड हमारे यूट्यूब चैनल पे आप देख सकते हैं और जो उन एपिसोड्स की PDFs हैं और इस एपिसोड फोर्थ की भी पीडीएफ जो है हमारे का हमारे Telegram चैनल पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। एपिसोड फोर में हम बात करेंगे नियोलिथिक एज के बारे में। Neolithic age food producing stage, काफ़ी कुछ इसमें जानने को मिलेगा और काफ़ी कुछ मैं आपके सामने अपनी जो है बातें रखूँगा। शुरू करते हैं अर्लियर सेटलमेंट्स। वर्ल्ड की बात करूँ तो न्यू स्टोन, नियो मतलब न्यू, लिथिक मतलब स्टोन या रॉक। आपको पता है पहले लिथिक आई थी, ओल्ड स्टोन, फिर मेसोलिथिक आई, माइक्रो जो टूल्स है जिसमें छोटे होते गए टूल्स, फिर नियोलिथिक आई जिसमें न्यू स्टोन्स आए। अब न्यू स्टोन्स का मतलब क्या हुआ वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी ये समझ लीजिए कि समझ लीजिए वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में 9000 बीसी में बिगिन हो गया था। नॉर्दर्न इंडिया में 8000 से 6000 बीसी में शुरू हो गया था। इस नियोलिथिक फेज की इंपॉर्टेंस इतनी है कि वी गॉर्डन चिल्डे ने इसे नियोलिथिक रिवोल्यूशन तक कह दिया था। इसकी वजह क्या है मैं बताऊंगा आपको। चलिए इनोवेशंस पे आते हैं सीधे। साइट्स में आपको लास्ट में बताऊंगा। सबसे पहले इन्होंने नया क्या किया। टूल्स अब तक छोटे थे, शार्प थे, इन्होंने कलाकारी दिखा के पॉलिश्ड पैक्ड टूल्स बनाने स्टार्ट कर दिए। मैं बताऊंगा आपको कैसे टूल्स बनाने स्टार्ट कर दिए। पैलियोलिथिक मैन को क्वार्टाइज मैन भी कहते थे, मैं आपको पहले एपिसोड में बता चुका हूँ, दूसरे एपिसोड में। उसकी वजह ये थी कि वो जो भी टूल्स बनाते थे स्टोन टूल्स, वो क्वार्टाइज से बना हुआ होता था मोस्टली, इसलिए उनको क्वार्टाइज मैन भी कहते थे। क्वार्टाइज के बजाय नियोलिथिक एज के जो लोग थे वो पॉलिश्ड स्टोन भी बनाने लग गए और भी अदर जो है तरह के स्टोन्स इन्होंने बनाने शुरू कर दिए। सेल्ट्स का प्रयोग इन्होंने शुरू कर दिया। कुल्हाड़ी जो बनाते थे ये पॉलिश्ड हैंड एक्सेस, उनके लिए सेल्ट्स का प्रयोग शुरू कर दिया। सेल्ट क्या होता है मैं बताऊंगा। तीन टाइप की एक्सेस मोस्टली यहाँ पे यूज़ की गई थी न्यूलिथिक सेटलमेंट्स में। पहला नॉर्थ वेस्टर्न, उसमें हम देखेंगे कि रेक्टेंगुलर थी और थोड़ी सी कर्व्ड कटिंग एज थी, ये देख सकते हैं आप। नॉर्थ ईस्टर्न में रेक्टेंगुलर थी बट पीछे की जो उसका हिस्सा था रेक्टेंगुलर था और आगे थोड़ा सा आ, उसका शार्प था। मतलब आप इसमें देख सकते हैं किस तरीके से जो है अलग तरह की सेल्ट्स यहाँ पे दी गई हैं।
ये सेल्ट हैं, ठीक है, ये सेल्ट है, इन पे इनसे ही कुल्हाड़ी बनती थी, आपको बता चुका हूँ। ये सेल्ट हैं, ठीक है। और साउदर्न में ओवल साइड थी उनकी। अब तक हम देख रहे थे रेक्टेंगुलर थी, रेक्टेंगुलर थी, लेकिन साउदर्न में ओवल साइड आने लग गई। ये नियोलिथिक स्टोन टूल्स हैं, आप देख सकते हैं किस तरीके से पॉलिश्ड है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ी लिमिटेशन पैलेोलिथिक, मेसोलिथिक चाहे नियोलिथिक की बात हो, थे तो ये स्टोन टूल्स ही, यूज़ तो स्टोन टूल्स ही आते थे ना, तो स्टोन एज के अंदर ही आया है। तो रिवोल्यूशन तो बहुत हुआ नियोलिथिक स्टोन टूल्स के साथ, जो है बहुत अच्छा इनोवेशन इन्होंने किया, लेकिन एक लिमिटेशन जो स्टोन एज में हमेशा से रही है, जो नियोलिथिक स्टोन एज में भी थी, वो ये थी कि इतना प्रोडक्शन तो ये अभी भी नहीं कर पाए जिससे ये सोसाइटी में सरप्लस पैदा कर सकें, और इस वजह से सबके सब जो है कल्टीवेशन में लगे रहे। फॉर एग्जाम्पल हड़प्पा जब हम पढ़ेंगे तो हम देखेंगे किस तरीके से ब्रॉन्ज के साथ उन्होंने इनोवेशन किया और इतना प्रोडक्शन वो करने लग गए कि हर किसी को फार्मर नहीं बनना पड़ा, हर कोई कल्टीवेशन नहीं करता था, इतना खाना कुछ ही लोगों की मदद से बन जाता था। तो जो कुछ लोग बेकार हुए, जिनके पास कोई काम नहीं था, जिनकी ज़रूरत नहीं थी, वो क्या करते, वो आर्टिस्ट बन गए। इस वजह से आप हड़प्पा में देखेंगे कि, अ, सील्स, स्कल्पचर्स, आर्किटेक्चर काफ़ी अच्छा था। उसकी वजह यही थी कि जो लोग फ्री हो गए वो आर्ट में ध्यान देने लग गए थे। लेकिन आप देखेंगे स्टोन एज में कुछ ऐसा है नहीं, हाँ पेंटिंग्स हैं, पर फॉर्मलाइज्ड जो आर्ट जिसको मैं बोलूँगा वो नहीं था। उसकी वजह यही थी कि स्टोन टूल्स आपके पहाड़ी क्षेत्रों में खेती करने के काम आते हैं, हिली एरियाज में, पहाड़ों तक ये सीमित थे लोग, सेटल थे बस, उसके नीचे नहीं आते थे। रिवर वैलीज की साइड ये थोड़ा कल्टीवेशन करते रहते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या क्या इनोवेशन किया पोट्री का। पहली बार पोट्री आई, सबसे पहले हाथों से बनाते थे, फिर पोटर व्हील की मदद से बनाने लग गए। डिज़ाइन करनी शुरू कर दी पोट्री के साथ साथ। पोट्री पे ही black burnished ware, grey ware, matte impressed ware, large scale पे देखो पोट्री मैंने बता चुका हूँ, मेसोलिथिक जो फेस था उसमें भी था, ऐसे तो एब्सेंस थी पोट्री, लेकिन कुछ जगह जैसे लंगंज थी, मैंने आपको बताया, कैमूर था शायद, एक बार थर्ड एपिसोड देख लीजिएगा, उसमें मैंने आपको बताया था कि दो जगह थी जहाँ पे पोट्री का एविडेंस मिला था, लेकिन लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन नहीं होता था, और ये नियोलिथिक में ही आके संभव हुआ। पोट्री का दो यूज़ था, एक तो कुकिंग का और स्टोरेज ऑफ फूड ग्रेन्स। भाई कुछ समय तक वो सेटल होने शुरू कर दिए, मैंने आपको कहा था मेसोलिथिक में आके वो कुछ लंबे समय तक एक जगह तक सेटल आने शुरू कर दिए। न्यूलिथिक में आते आते वो पूरी तरीके से सेटल हो चुके थे, मोर सेटल्ड लाइफ उनकी हो गई थी। अब ऐसा नहीं है कि घर से बाहर निकलते ही नहीं थे, निकलते थे, बट पहले से in comparison to previous ages more settled life वो जी रहे थे।
पहले झोपड़ियाँ होती थी घास फूस की, अब सर्कुलर और रेक्टेंगुलर हाउसेस थे मड के, मजबूत थे पहले से, इतने नहीं थे हड़प्पा के जितने जो अभी आगे हम पढ़ेंगे बर्न ब्रिक वाले, लेकिन मजबूत थे पहले से। और नाव बनाना भी ये जानते थे, कॉटन का भी स्पिनिंग ये करते थे और वूल भी बनाते थे और क्लॉथ की वीविंग भी करते थे। तो पोट्री का इन्वेंशन हुआ और सेल्फ सफिशिएंट विलेज कम्युनिटीज़ जो हैं यहाँ पे नजर आई। ठीक है। Division of labour based on sex and age, ये मेसोलिथिक एज में ही शुरू हो चुका था, जब मैंने आपको कहा था कि भीमबेटका पेंटिंग, अच्छा भीमबेटका पेंटिंग मैं आपको बताऊं तो ये तीनों ही एजेस में मौजूद थी। भीमबेटका पेंटिंग जो है, बेलन वैली भी जो है वो तीनों एजेस में मौजूद रही है। और इनसे भीमबेटका पेंटिंग से ही हमने देखा कि सोसाइटी में सेक्स और एज के नाम पे डिवीजन होना शुरू कर दिया लेबर का, क्योंकि उनको ये भी लगा कि सोसाइटी प्रोग्रेस कर रही है तो एडिशनल लेबर हमको चाहिए, तो और जो ग्रुप्स थे वहाँ से भी वो लेबर शुरू कर दिए जो अब तक नहीं होता था। फूड इनका, इनके बैंड होते थे, इनके बैंड होते थे 25 लोगों के, फिर बैंड जो है वो मेसोलिथिक में बैंड होते थे, न्यूलिथिक में आके क्लैन में बदलने लग गए। तो और हमेशा शादी एक क्लैन के बाहर ही करते थे, हालांकि रिलेशनशिप, म्यूचुअल रिलेशनशिप क्लैन के लोगों में रहती थी, लेकिन शादी ये दूसरे क्लैन वालों से करते थे। तो इसमें लिखा हुआ नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। नियोलिथिक मैन जो है कल्टीवेशन अच्छे से करता था, फ्रूट्स भी ग्रो करता था, कॉर्न भी करता था, लाइक रागी, कुलठी अगर आपने पढ़ा होगा तो। एनिमल्स का डोमेस्टिकेशन शुरू हो चुका था मेसोलिथिक में ही, लेकिन फुल फ्लेज्ड स्केल पे नहीं पहुंचा था। ये लोग कैटल, शिप और गोट डोमेस्टिकेशन शुरू कर दिए थे। वीट, बेरले और आइस, राइस, मिलेट भी कल्टीवेटेड होनी शुरू हो गई थी। राइस तो खासकर ईस्टर्न जो सेक्टर है हमारा, ईस्टर्न एरियाज में बहुत कल्टीवेशन होना शुरू कर दिया था इन लोगों ने। ये जो है आपके सामने मैप है, इसमें पेलियोलिथिक एज भी आपको पता चल जाएगी, ये मैंने NCERT से लिया है, और ये आपको नियोलिथिक और मेसोलिथिक भी पता चल जाएगी। देखो जो ब्लू कलर में है वो नियोलिथिक साइट्स हैं, नियोलिथिक साइट जो है वो ब्लू कलर में। मैप पे वापस रिवर्ट होंगे, एक बार पढ़ लेते हैं नेचुरली इन्होंने किस तरीके से जो है कहाँ कहाँ एक्सकेवेशन से पता चला कि साइट्स कहाँ कहाँ थी नियोलिथिक की। बुर्जाहोम, बुर्जाहोम का नाम आपने सुन रखा होगा, पहले की जो एजेस थी। बुर्जाहोम रेक्टेंगुलर चॉपर यहाँ मिला, डोमेस्टिक गोट्स, डॉग्स यहाँ पे मिले जो अपने मास्टर के साथ दबे हुए थे, जब मर जाते थे उनके बुरियल में डॉग्स को भी दबाया जाता था। तो बुर्जाहोम इसलिए फेमस था। गुफराल जम्मू कश्मीर में फेमस था, और ग्रेवयार्ड्स जो थी वो घरों के अंदर ही थी, सबसे बड़ी बात। गैरो हिल्स मेघालय में, बिहार में चिरन, बिहार में बोन इम्प्लीमेंट्स मिले हैं चिरन में, ठीक है। सरायखोला, मेहरगढ़, मेहरगढ़ ये ध्यान रखिएगा कि अर्लीएस्ट नियोलिथिक साइट है, करीबन 7000 बीसी में इसका जो है हमको सबूत मिलता है कि ये डेवलप हुई थी। ब्रेड बास्केट ऑफ बलूचिस्तान इसको कहते हैं, अभी पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान है वहाँ है ये मेहरगढ़। तो एक बार मैं आपको बता ही देता हूँ मैप पे, ये देखो मेहरगढ़, बुर्जाहोम, ठीक है। अच्छा माफ़ कीजिएगा, बुर्जाहोम केवल नियोलिथिक साइट है, ये पहले अपन को किसी एजेस में नहीं पता था इसके बारे में, ये अभी न्यूलिथिक जो है ये साइट है। हालांकि मैं आपको बता चुका हूँ कि जो बेलन वैली है और जो भीमबेटका है, ये भीमबेटका आप देख रहे होंगे यहाँ पे, ये भीमबेटका पैलेोलिथिक में भी थी और मेसोलिथिक में भी थी और न्यूलिथिक में भी इसके जो है आपको यहाँ पे तीनों फेजेस में कुछ ना कुछ मिलेगा। कोलीढावा बेलन वैली में, बेलन वैली तो तीनों एजेस में थी, न्यूलिथिक, चालकोलिथिक, आयरन एज में भी थी, हालांकि तब मतलब आयरन एज I थी तब भी थी, बुद्धा और जैनिज्म के टाइम पे जो आयरन एज I थी। कोलीढावा, महागरा, इलाहाबाद में यहाँ पे सर्कुलर हट्स आपको मिलेंगी और राइस कल्टीवेशन का पूरी दुनिया में सबसे पहले एविडेंस यहाँ मिला था। चौपानी बेलन वैली में ये पोट्री का सबसे पहले एविडेंस यहाँ मिला है। तो राइस का कल्टीवेशन का कहाँ मिला है? कोलीढावा महागरा में। और पोट्री का कहाँ मिला है? चौपानी बेलन वैली में। बेलन वैली का एविडेंस आपको मैंने बता चुका हूँ, पैलेोलिथिक में मिलेगा, मेसोलिथिक में मिलेगा, नियोलिथिक में मिलेगा। बेलन वैली आपको मैप में, यहाँ मैप में तो नहीं है, लेकिन आप देखेंगे जो अपने विंध्यास, अगर आपने Geography पढ़ रखी होगी, फिजिकल Geography में पता होगी, तो विंध्यास जो है हमारे नॉर्दर्न जो रेंजेस है वहाँ पे ये आपको मिलेंगे, ठीक है। नर्मदा वैली के मिडल पार्ट में भी आपको इसके सबूत मिलेंगे। साउथ इंडिया की मैं बात करूँ तो मस्की, ब्रह्मगिरी और पिकलीहाल का नाम जरूर याद रखिएगा, बुद्धिहाल और टेकलकोटा का नाम याद रखिएगा। पय्यमपल्ली तमिलनाडु और उतनूर आंध्र प्रदेश में, यह भी जरा याद रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट पिली पिकलीहाल इसलिए है क्योंकि कैटल हर्डिंग के प्रूफ यहाँ पे दिए गए और कम्युनिटी फूड प्रिपरेशन यहाँ पे जो है बुढ़ीहाल में पता चला, यानी सब लोग खाना बना रहे हैं और यहाँ पे कैटल हर्डिंग का प्रूफ था कि हाँ ये गाय भैंसे चराते थे, कैटल ये हर्ड करते थे, गोट शिप्स वगैरह ये हर्डिंग करते थे। एक बार मैप पे फिर से आ जाते हैं, ये देखिए पय्यपम्पली मैंने बताया था, ठीक है। ये कोलीढीवा जो मैंने बताया आपको राइस का जो, राइस का कल्टीवेशन है, यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि राइस का कल्टीवेशन सबसे पहले यहाँ हुआ था, ठीक है। ये देखिए ये ये चिरंड है बिहार में। तो मैप भी आपको पीडीएफ के समेत मिल जाएगा, तो Telegram चैनल पे देख लीजिएगा। साउथ इंडिया में भी हमने साइट पढ़ ली। चलिए, ये है हमारी Neolithic Age. I hope आप सबको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एपिसोड फाइव में। तब तक के लिए गुड बाय।